हम में से कई लोग सर्दियों में गुड़ का सेवन करते हैं। सर्दियों में गुड़ का सेवन बहुत फायदेमंद होता है। ये कई लाभकारी गुणों से भरपूर है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि गुड़ सिर्फ स्वास्थ्य की दृष्टि से ही नहीं बल्कि ज्योतिष की दृष्टि से भी इसके लाभ है। गुड़ का सेवन स्वास्थ्य के लिए भी अच्छा माना जाता है। कहा जाता है कि अगर रात को खाना खाने के बाद गुड़ का सेवन किया जाए तो इससे पेट संबंधी बीमारियां दूर हो जाती हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार भी गुड़ को बहुत फायदेमंद माना जाता है। गुड़ को सूर्य का कारक माना जाता है, इसलिए आप गुड़ से जुड़े कुछ उपाय करके अपने सूर्य को मजबूत कर सकते हैं। इसके अलावा गुड़ से जुड़े इन उपायों को करने से नौकरी, व्यापार, धन, कर्ज और स्वास्थ्य जैसी कई समस्याओं से छुटकारा मिलता है। अगर आपकी कुंडली में मंगल कमजोर है तो मंगलवार के दिन गुड़ का दान करें। इस उपाय से आपको भाग्य का साथ मिलेगा। मंगल को मजबूत करने के लिए इस दिन 800 ग्राम गेहूं और इतनी ही मात्रा में गुड़ मिलाकर हनुमान जी के मंदिर में रख दें। ऐसा करने से मंगल ग्रह का अशुभ प्रभाव कम होगा। यदि आपकी कोई मनोकामना पूरी नहीं हो रही है तो गुड़ की एक डली लेकर उसे लाल कपड़े में बांध दें। अब इसमें एक रुपये का सिक्का डालकर किसी नदी में प्रवाहित कर दें। जो लोग नौकरी को लेकर परेशान हैं या आपको किसी नौकरी के लिए इंटरव्यू पर जाना है तो उससे पहले घर से निकलते समय किसी गाय को आटा और गुड़ खिलाएं। इससे आपका काम बनेगा।